ये वीडियो रहने वाली है ufc 288 की Recap वीडियो एंड ऑल्सो इस वीडियो में फाइटर्स की नेक्स्ट फाइट क्या होनी चाहिए इसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ikram aliskerov vs phil hawes की फाइट से। मैंने ये पहले भी कहा था कि ikram aliskerov vs phil hawes की फाइट काफी इंटरेस्टिंग फाइट है, क्योंकि इस फाइट में ikram aliskerov अपना डेब्यू करने वाला है और ये वही फाइटर है जिसने Khamzat Chimaev को आउटसाइड ऑफ UFC सबसे टफ फाइट दी थी। अब UFC में एंटर करने के बाद ikram aliskerov ने क्या खतरनाक डेब्यू किया है। ikram aliskerov ने फिल हॉस को फर्स्ट राउंड में वन पंच नॉकआउट कर दिया और इस विन के बाद अपने इंटरव्यू में ikram aliskerov ने कॉल आउट किया बो निकल को। मेरी ओपिनियन में 100% UFC को ये फाइट बुक करवानी चाहिए। बो निकल अपनी डेब्यू फाइट के बाद ही कॉल आउट कर रहा था Khamzat Chimaev को और ikram aliskerov वो फाइटर है जिसने Khamzat Chimaev के साथ एक टफ फाइट की थी। अगर UFC इन दोनों की फाइट बुक करवाती है तो बो निकल के बारे में यह पता चल जाएगा कि उसकी अमेरिकन रेसलिंग कितनी ज्यादा इफेक्टिव है दागिस्तानी रेसलिंग के अगेंस्ट। ikram aliskerov के पास चांस होगा बो निकल की हाइप को डिस्ट्रॉय करने का और दूसरी तरफ बो निकल के पास चांस होगा ये प्रूव करने का कि वो Khamzat Chimaev से भी बेटर ikram aliskerov को हरा सकता है। I really wish कि UFC इस फाइट को बुक कर दे, क्योंकि ये फाइट 100% बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग फाइट होगी। और अब बात करते हैं प्रीलिम्स की main event fight Drew Dober versus Matt Frevola के बारे में। ड्रू डोबर की चिन इस पूरी UFC में one of the best chin है और ये चीज उसने काफी बार प्रूव की है कि वो किसी का भी पंच ले सकता है। बट फाइटिंग में वही बात आती है कि जो पंच फाइटर एंटिसिपेट नहीं करता वही पंच उसको सबसे ज्यादा डैमेज देता है और इस फाइट में सेम ऐसा हुआ। ड्रू डोबर ने ब्यूटीफुल बॉडी पंच मारा मैट फ्रवोला को, बट उसने गलती ये कर दी कि पंच मारने के बाद उसने अपने गार्ड को ऊपर नहीं किया, जिसकी वजह से मैट फ्रवोला ने उसे क्रैक कर दिया अपने राइट पंच से। और जैसे ही ड्रू डोबर नॉकडाउन हुआ, मैट फ्रवोला ने मल्टीपल हैमर फिस्ट लैंड किए, जिसकी वजह से रेफरी ने इस फाइट को स्टॉप कर दिया। अब I know कि ये थोड़ा अर्ली स्टॉपेज था, क्योंकि जैसे ही फाइट स्टॉप हुई ड्रू डोबर वापस खड़ा हुआ और वो रेफरी से कंप्लेंट करने लगा अर्ली स्टॉपेज के लिए। बट अब अगर हम बात करें मैट फ्रोवोला की, तो मैट फ्रोवोला ने अपने इंटरव्यू में कॉल आउट किया पैडी पिमलेट को। अब I know कि सारे फाइटर चाहते हैं पैडी पिमलेट से फाइट करना, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग पैडी पिमलेट एक इजी फाइट है एंड ऑल्सो वो टेक आउट करना चाहते हैं डैना व्हाइट के गोल्डन बॉय को। बट इस मैचअप में प्रॉब्लम यह है कि पैडी पिमलेट की जस्ट अभी सर्जरी हुई है एंड मोस्ट लाइकली वो इस पूरे साल तक ट्रेनिंग भी नहीं कर पाएगा। इस लाइट वेट डिवीजन में मैट फ्रोवोला भी फोर्टींथ रैंक पर है, तो मेरी ओपिनियन में उसे फाइट करनी चाहिए रेनाटो मोइकानो से। रेनाटो मोइकानो की फाइट होने वाली थी अरमान सरूकिन के साथ, बट क्योंकि वो फाइट से पहले इंजर्ड हो गया था, I think दोनों फाइटर्स के लिए ये मैचअप बेस्ट रहेगा। जब तक रेनाटो मोइकानो इंजरी से वापस आएगा तब तक मैट फ्रोवोला भी रेडी हो जाएगा नेक्स्ट फाइट करने के लिए, क्योंकि इस फाइट में उसने डैमेज नहीं लिया था तो वो डेफिनेटली देखेगा जल्दी फाइट करने का।
और अब मूव ऑन करते हैं UFC 288 मेन कार्ड में। क्रॉन ग्रेसी और चार्ल्स जॉर्डियन दोनों में से अभी कोई भी टॉप 15 में नहीं है, इसीलिए इस फाइट को स्किप करते हुए बात करते हैं movsar Evloev versus Diego Lopes के बारे में। इस पूरे कार्ड की one of the best fight थी ये। तो स्टार्ट करें डिएगो लोपेस से, तो दो या फिर तीन दिन की शॉर्ट नोटिस में फाइट एक्सेप्ट करना और इतना इंसेन परफॉर्म करना यह शो करता है कि डिएगो लोपेस ने इस फाइट को एक्सेप्ट सिर्फ मनी के लिए नहीं किया था, उसने खुद पर ट्रूली बिलीव किया था कि वो movsar evloev को डिफीट कर सकता है। राउंड वन में वो आर्म बार हो या फिर लास्ट राउंड में वो नी बार हो, डिएगो लोपेज ने काफी ज्यादा डेंजरस पोजीशन में डाल दिया था movsar evloev को। और फाइट के बाद डैना वाइट ने जो चीज की वो काफी अच्छी थी, क्योंकि डैना वाइट ने डिएगो लोपेज को हारने के बाद भी उसको विन मनी दे दिए। बट अब बात करते हैं स्टिल अनडिफीटेड 17-0 movsar evloev के बारे में। मैं ये देखकर काफी शौक था कि कैसे movsar evloev ने टैप आउट नहीं किया, स्पेशली राउंड वन में जब डिएगो लोपेज ने फुली लॉक्ड आर्म बार लगाया था। इससे पता लगता है कि movsar evloev की पेन को एब्जॉर्ब करने की पावर कितनी ज्यादा है। movsar evloev ने ऑलमोस्ट सिमिलर किया जो मोहम्मद मोकायव ने किया था। उस फाइट में भी मोहम्मद मोकायव ने नी बार पर टैप आउट नहीं किया था और इस फाइट में movsar evloev ने दो सबमिशन अटेम्प्ट्स पर टैप आउट नहीं किया। राउंड वन डिएगो लोपेज जीता, बट राउंड टू और राउंड थ्री में movsar evloev ने पूरा कंट्रोल ले लिया था रेसलिंग से। But I still can't believe कि movsar evloev ने टैप आउट कैसे नहीं किया। फाइट के बाद उसने ये भी बोला कि वो टैप आउट कभी नहीं करेगा। तो ओवरऑल ये काफी अच्छी परफॉर्मेंस थी डिएगो लोपेज से एंड I am sure कि वो फ्यूचर में काफी अच्छा करेगा। बट अब बात करें movsar evloev की, तो I think वो अब रेडी है टॉप फाइव फाइटर्स से फाइट करने के लिए। इसीलिए मुझे लगता है कि UFC को उसको थोड़ा बड़ा जंप देना चाहिए और उसको फाइट करनी चाहिए आर्नल्ड एलन के साथ। और अब बात करते हैं जेसिका अंड्राज वर्सेस यान शाओनान के बारे में। इस फाइट में यान शाओनान ने जेसिका अंड्राज को फर्स्ट राउंड में ही नॉकआउट कर दिया। पता नहीं क्यों इस फाइट में जेसिका अंड्राज बार बार वो लेफ्ट हुक लैंड करने की ट्राई कर रही थी और यान शाओनान को चेस कर रही थी, वो भी अपनी चिन को ऊपर रखकर। इसी की वजह से यान शाओनान को थोड़ा ही टाइम लगा जेसिका अंड्राज की मूवमेंट को रीड करने का, और जैसे उसने जेसिका अंड्राज की मूवमेंट को रीड किया, उसने जेसिका अंड्राज को काउंटर किया बिग ओवरहैंड राइट से। ये पंच जेसिका अंड्राज पर क्लीन लैंड हुआ, जिसकी वजह से जेसिका अंड्राज नॉकडाउन हो गई और थोड़े ही ग्राउंड एंड पाउंड के बाद ये फाइट ओवर हो गई। फ्यूचर फाइट के बारे में कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है कि यान शाओनान अब फाइट करेगी स्ट्रॉवेट चैंपियन जोंग वेली से और मोस्ट लाइकली ये फाइट होगी चाइना में। और अब बात करते हैं को main event fight Belal Muhammad versus Gilbert Burns के बारे में। तो इस को मेन और मेन इवेंट फाइट्स का मैंने ब्रेकडाउन कर दिया है, तो अगर किसी को वो वीडियोस देखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। इसीलिए इस वीडियो में बात करते हैं इन फाइटर्स की Future Fights को लेकर। तो को main event winner Belal Muhammad का तो ये क्लियर है कि वो अब अपनी नेक्स्ट फाइट करेगा वेल्टरवेट चैंपियनशिप बेल्ट के लिए। बिलाल मोहम्मद की फाइट होगी against winner of Leon Edwards and Colby Covington. But I don't think so कि बिलाल मोहम्मद की ये फाइट इस साल होगी, मे बी दिसंबर में हो, बट मोस्ट लाइकली ये फाइट होने वाली है 2024 में।
अब दूसरी तरफ बात करें गिलबर्ट बर्न्स की, तो अब गिलबर्ट बर्न्स बहुत ही ज्यादा मुश्किल में होने वाला है। अब गिलबर्ट बर्न्स को अगर टाइटल शॉट चाहिए तो उसको एटलीस्ट दो से तीन फाइट्स को जीतना होगा और उन दो या फिर तीन फाइट्स में वो डेफिनेटली फाइट करेगा शावकात राखमनोव से, जो सबको पता है कि गिलबर्ट बर्न्स के लिए इजी फाइट नहीं रहने वाली है। गिलबर्ट बर्न्स जुलाई में 37 इयर्स का होने वाला है, तो अब हमें यह भी माइंड में रखना होगा कि गिलबर्ट बर्न्स अब ओल्ड हो रहा है। मेरी ओपिनियन में तो गिलबर्ट बर्न्स की नेक्स्ट फाइट ही होनी चाहिए शावकात राखमनोव के साथ। इस फाइट में गिलबर्ट बर्न्स के पास मौका होगा शावकात राखमनोव की हाइप को डिस्ट्रॉय करने का और ये प्रूव करने का कि वो स्टिल बिलोंग करता है टॉप डिवीजन में। दूसरी तरफ शावकात राखमनोव के पास काफी अच्छा चांस होगा ये प्रूव करने का कि वो गिलबर्ट बर्न्स को इजीली हरा सकता है as compare to Khamzat Chimaev. But अगर गिलबर्ट बर्न्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो I think उसे रीमैच फाइट करनी चाहिए कमारू उस्मान के अगेंस्ट। और अब बात करते हैं main event fighters Aljamain Sterling और हेनरी सेहुडो के बारे में। अब इधर भी Aljamain Sterling का फ्यूचर पाथ सेट है क्योंकि वो अपनी नेक्स्ट फाइट करने वाला है शॉन ओमैली के साथ। अब अकॉर्डिंग टू डाना वाइट वो चाहता है कि Aljamain Sterling और शॉन ओमैली की फाइट हो अगस्त के मंथ में, और शॉन ओमैली ने भी अपने इंटरव्यू में कहा था कि वो जल्दी चाहता है Aljamain Sterling से फाइट करना। But to be honest I don't think so Aljamain Sterling इतनी जल्दी वापिस आने वाला है। Aljamain Sterling और हेनरी सेहुडो की फाइट पूरे पांच राउंड्स गई थी, तो वो डेफिनेटली टाइम ऑफ लेने वाला है और फिर उसके बाद ही स्टर्लिंग सोचेगा फिर से फाइट करने का। बट डेफिनेटली इसी साल हमें Aljamain Sterling और शॉन ओमैली की फाइट देखने को मिलेगी। और अब बात करें ट्रिपल सी हेनरी सेहुडो की, तो पहले हेनरी सेहुडो कंफ्यूज था कि उसे रिटायरमेंट लेनी चाहिए या फिर उसको कंटिन्यू करना चाहिए फाइट करना। बट अब रिसेंट ट्वीट्स देखकर ऐसा लग रहा है कि हेनरी सेहुडो रेडी है फिर से फाइट करने के लिए। रिसेंटली हेनरी सेहुडो ने अपने ट्वीट में मेराब दुलिशवेली को कॉल आउट किया है। मेराब दुलिशवेली भी अभी बिना फाइट के है, तो I guess की UFC Henry Cejudo versus Merab Dvalishvili की फाइट बुक करवा सकती है। एज अ फाइट ये काफी फन फाइट है देखने के लिए, बट पर्सनली मैं चाहता था कि हेनरी सेहुडो 135 डिवीजन को छोड़कर 145 डिवीजन में मूव कर जाए। हेनरी सेहुडो स्टिल अभी अपने एम को अचीव कर सकता है अगर वो 145 डिवीजन में मूव कर जाए। अल्टीमेटली हेनरी सेहुडो ने अपना रिटर्न मारा है ताकि वो Alexander Volkanovski से फाइट कर सके। तो मेरी ओपिनियन में ज्यादा मजा इसमें आता कि हेनरी सेहुडो फेदरवेट डिवीजन में जाके फाइट करता मैक्स हॉलोवे से। I know कि मैक्स हॉलोवे हेनरी सेहुडो के लिए काफी डेंजरस फाइट है, बट अगर हेनरी सेहुडो मैनेज कर लेता है मैक्स हॉलोवे को हराने का, तो कौन हेनरी सेहुडो को डिनाई कर सकता है टाइटल शॉट के लिए। रिसेंट ईयर्स में मैक्स हॉलोवे सिर्फ हारा है Alexander Volkanovski से, तो अगर हेनरी सेहुडो भी मैक्स हॉलोवे को हरा देता है तो डेफिनेटली Alexander Volkanovski भी चाहता हेनरी सेहुडो से फाइट करना। ओवरऑल let's see इन सारे फाइटर्स का फ्यूचर क्या होल्ड करता है। और इसी के साथ इस वीडियो का एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।